हाय वेलकम बैक Bachchon ke Liye Electronics सीरीज के पिछले वीडियो में हमने सीखा कि इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स की एक सरल परिभाषा है इलेक्ट्रॉन्स के इस फ्लो को कंट्रोल करना। इलेक्ट्रॉन्स को नियंत्रित करके हम बहुत मज़ेदार चीज़ें बना सकते हैं। जैसे पहले हमने दो डीसी मोटर लगाकर एक टॉय कार बनाई, फिर हमने इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए स्विच जोड़े और इन स्विचेस से हम अपनी कार की स्पीड और डायरेक्शन को कंट्रोल कर पाए। ये एक और टॉय कार है। इस कार को मैंने लिटिल बिट से बनाया है। इस पहले स्विच के साथ हम कार को आगे बढ़ा सकते हैं या रोक सकते हैं। ये एक रेगुलेटर टाइप का स्विच है। इस स्विच से हम अपनी कार की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। जब हम इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए स्विच का उपयोग करते हैं तो हमें स्विचेस के करीब होना पड़ता है, तभी हम उन्हें ऑपरेट कर सकते हैं। कितना कूल होगा ना अगर हम दूर से ही अपनी कार को कंट्रोल कर सकें। ऐसा करने के लिए हम अपनी कार में इंफ्रारेड सेंसर लगा सकते हैं और फिर रिमोट कंट्रोल से इसे ऑपरेट कर सकते हैं। ये एक बेसिक सेंसर है क्योंकि इससे हम केवल कार को चला सकते हैं या रोक सकते हैं। हम अपनी कार को दूर से कंट्रोल करने के लिए वायरलेस ट्रांसमीटर और रिसीवर का उपयोग भी कर सकते हैं। यहाँ मेरे पास वायरलेस ट्रांसमीटर है और कार पर हमने वायरलेस रिसीवर लगा दिया है जो फिर मोटर को सिग्नल दे रहा है। अब हम कार को बहुत दूर से भी नियंत्रित कर सकते हैं। कार को कंट्रोल करने के लिए हम अपने फोन पर लगे ब्लूटूथ का प्रयोग भी कर सकते हैं। यहाँ कार में ब्लूटूथ रिसीवर है और हम अपने मोबाइल फोन से कार को कंट्रोल कर सकते हैं। हम इंटरनेट के माध्यम से भी कार को कंट्रोल कर सकते हैं। चालक एक देश में हो सकता है और दूसरे किसी और देश में एक कार को कंट्रोल कर सकता है। हम कार में सेंसर्स भी लगा सकते हैं और ये सेंसर्स फिर कार को कंट्रोल करने में मदद करते हैं। उदाहरण के लिए यह एक प्रॉक्सिमिटी सेंसर है। प्रॉक्सिमिटी का मतलब है निकटता। ये सेंसर जान लेता है अगर कोई चीज इस सेंसर के पास आती है। जब हम अपना हाथ सेंसर के पास लाते हैं तो कार चलने लगती है और हम अपना हाथ सेंसर के जितना पास लाते हैं कार उतनी ही तेजी से चलती है। आप कल्पना कर सकते हैं कि अगर कार की साइड में प्रॉक्सिमिटी सेंसर लगे हों तो ये कार जब भी किसी और वाहन के बहुत नजदीक आएगी तो प्रॉक्सिमिटी सेंसर इसका पता लगा लेगा और कार को थोड़ा दूसरी तरफ मोड़ देगा। इस तरह दुर्घटना होने से बच जाएगी।
सेंसर्स लगाकर हम अपनी कार को स्मार्ट बना सकते हैं। जब आप कुछ बुद्धिमानी का काम करते हैं तो आपके टीचर आपको स्मार्ट कहते हैं। इसी तरह हमारी कार तब स्मार्ट होगी जब वो अपने निर्णय खुद ही से ले सकेगी। जैसे लाल लाइट देखकर कार अपने आप रुक जाएगी। एक और उदाहरण है ये कार। इस कार के सामने अगर कुछ आ जाता है तो ये कार अपने आप अपना रास्ता बदल लेती है। इस तरह टक्कर नहीं होती। इस कार में एक Ultrasonic Sound Sensor लगा है। जब कार किसी चीज के निकट आती है तो ये सेंसर भांप लेता है और कार को थोड़ा रिवर्स करके कार की दिशा बदल देता है। सेंसर्स के अलावा हम कार में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग भी कर सकते हैं।
Forward. Stop.
ऐसा करने से हमारी कार सुपर स्मार्ट बन जाती है।
Reverse.
जैसे यहाँ एआई के इस्तेमाल से ये कार वॉइस कमांड्स को समझ पा रही है।
Stop. Left. Stop.
मस्त है ना?
Right.
आपने ड्राइवरलेस कार्स के बारे में तो सुना ही होगा। ऐसी कार को ड्राइव करने के लिए किसी इंसान की जरूरत नहीं होती है, क्योंकि इनमें हजारों सेंसर्स लगे होते हैं जिनको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा कंट्रोल किया जाता है।
I can drive by myself. I don't need a driver.
जब हम मशीनों में सेंसर, कंप्यूटर और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जोड़ते हैं तो हम मशीनों को अपने निर्णय स्वयं से लेने के सक्षम बनाते हैं। एक मशीन जो अपने निर्णय खुद ले सकती है उसे स्वायत्त मशीन यानी ऑटोनॉमस मशीन कहते हैं। अब आप समझ गए होंगे कि बिजली इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो है। इलेक्ट्रॉनिक्स का मतलब है इस फ्लो को कंट्रोल करना। और जब हम सेंसर्स, कंप्यूटर और एआई का उपयोग करते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को हम सुपर स्मार्ट तरीके से कंट्रोल कर पाते हैं। अगले वीडियो में हम कुछ सेंसर्स और micro:bit, जो एक पॉकेट कंप्यूटर है, इनका उपयोग करके अपनी टॉय कार को स्मार्ट बनाएंगे।